Hello friends, welcome to Rising Gyan channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से जो आपकी यहाँ पे ग्रुप ग की सीधी भर्ती के माध्यम से उत्तराखंड वन विकास निगम के अंतर्गत स्केलर की आपकी वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। तो फ्रेंड्स, इसमें फॉर्म भरने की जो आपकी लास्ट डेट है वो आपकी 8 अप्रैल 2024 रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, इसमें आप किस तरह स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के द्वारा फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताए जा रहे हैं डिटेल में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म भरने से पहले आप इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसको रीड आउट आप जरूर कर लीजिए, जिससे आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी मिल सके। और फ्रेंड्स, इसके साथ ही हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए, जिससे आने वाली सारी न्यू अपडेट्स आपको मिलती रहें। और फ्रेंड्स, यहाँ फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले हम इसकी जो ऑफिशियल पोर्टल है इस पे जाएंगे। यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन है ये आपको देखने को मिलेंगे, इसके फॉर्म की स्टेप है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। आपकी जो फोटो सिग्नेचर है इसके लिए भी आपको इंस्ट्रक्शन यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अप्लाई now पे आपको यहाँ क्लिक करना होगा। जब अप्लाई now पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे आपके कैंडिडेट का जो नेम है, कैंडिडेट के नेम की एंट्री आपको यहाँ करनी होगी। अगर आप यहाँ पे मैरिड है तो आप अपने जो हस्बैंड नेम है उसकी आप एंट्री कर सकते हैं, नहीं है तो आप अपने फादर नेम की एंट्री करेंगे और आपका इसके बाद आप अपना मदर नेम है उसकी आप यहाँ एंट्री कर देंगे। इसके बाद आपकी जो भी यहाँ डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ की आप यहाँ एंट्री करेंगे। कैलेंडर में से आपको अपनी जो भी की डेट ऑफ बर्थ है उसकी आपको यहाँ एंट्री कर लेनी है। तो आपकी डेट, मंथ एंड ईयर की आप एंट्री कर देंगे, जो कि आपकी 1 जुलाई 2024 के अकॉर्डिंग काउंट होकर आ जाएगी। आपका जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपका मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपकी नेशनलिटी है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पे एक ऑप्शन आपको यहाँ पे क्लिक आपको यहाँ करना ही होगा। इसके लिए आपको यहाँ पूछा गया है कि अगर आप यहाँ पे रजिस्टर हैं डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉय ऑफिस में तो आपको यस नो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे करना होगा। इसके बाद अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आपको यस नो अपने अकॉर्डिंग करना होगा। इसके बाद आपका यहाँ पे कई ऑप्शन आपको यहाँ दिए हुए हैं, इनको भी आपको रीड करने के बाद यस नो आपको करना होगा। इनमें से आपको जैसे यहाँ पूछा गया है कि क्या आपने उत्तराखंड से हाई स्कूल इंटरमीडिएट आपने यहाँ पास करी हुई है, तो आप इसमें आप यस नो करेंगे। अगर आपके पेरेंट्स आर्मी में, फोर्स में अगर वो कार्यरत हैं या स्टेट गवर्नमेंट में वो कार्यरत हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में अगर वो एम्प्लॉई हैं तो आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ रीड करने का यस नो यहाँ कर देना है। तो अपने अकॉर्डिंग ये ऑप्शंस को रीड करने के बाद आपको यस नो यहाँ पे कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स, जब इन ऑप्शंस को आप यहाँ यस नो कर देंगे उसके बाद आपका यहाँ पे आता है आपका डोमिसाइल उत्तर प्रदेश है तो आप यस करेंगे। आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप यहाँ यस कर लेंगे। और उसके बाद आपकी जो भी यहाँ पे सर्टिफिकेट है तो आपका जो भी सर्टिफिकेट अथॉरिटी है कि किसने आपको ये ऑथराइज करा था वो आपको सेलेक्ट करना है। आप इस डेट को आपका ऑथराइज हुआ था। इसके बाद आपका जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको डालना है, किस डिस्ट्रिक्ट ने आपको ऑथराइज करा था और आपका ये कब तक वैलिड है, ये आपको सभी डिटेल डालनी है। अगर आप यहाँ पे उत्तराखंड के निवासी नहीं है तो आप नो करेंगे। इस कंडीशन में आपको यहाँ पे जनरल से ही काउंट होंगे, पर इसमें आपको यहाँ ध्यान रखना है कि आपका यहाँ पे इंटरमीडिएट और हाई स्कूल आपकी यहाँ पे उत्तराखंड से ही होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो भी यहाँ पे ईमेल आईडी है, आपका मोबाइल नंबर है, वो आप एंटर करेंगे। आपका जो भी यहाँ पे एड्रेस है, प्रेजेंट एड्रेस, उसकी आपको यहाँ एंट्री करनी होगी। तो आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपके जो भी पिन कोड नंबर है उसकी आप यहाँ एंट्री कर देंगे। अगर आपका present address, permanent address same है तो सेम एस पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप ये फॉर्म कहाँ से भर रहे हैं तो जगह का आपको यहाँ पे नाम है उसकी आपको यहाँ एंट्री करनी होगी। इसके बाद आपको एक पासवर्ड है वो आपको यहाँ बनाना होगा। तो आपको upper case, lower case, numbers और स्पेशल कैरेक्टर्स में ये पासवर्ड है वो आपको यहाँ एंटर करना होगा। जब आप ये पासवर्ड यहाँ एंटर कर देंगे उसके बाद आपको कंफर्म पासवर्ड करना होगा। कंफर्म पासवर्ड करने के बाद आपको यहाँ पे जो सिक्योरिटी कोड है वो आपको भरना होगा। हम सैंपल के तौर पे पासवर्ड बना रहे हैं, आपको अपना एक्चुअल जो पासवर्ड है वो आपको एंटर करना होगा और आप सिक्योरिटी कोड भरने का सबमिट आप यहाँ कर देंगे। जब आप यहाँ सबमिट कर देंगे उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ लॉगिन करना होगा। तो आपका जो भी यहाँ पे ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ डालेंगे, आपका पासवर्ड आप डालेंगे और कैप्चा को भर के आप यहाँ लॉगिन कर देंगे। जब आप यहाँ लॉगिन कर देंगे इसके बाद आपको यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आपका यहाँ पे आता है आपकी एलिजिबिलिटी। तो आपको यहाँ पे आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ एंटर करनी होगी। तो आपकी हाई स्कूल है उसकी आप एंट्री करेंगे, आपका स्कूल है तो वो आप यहाँ पे टेंथ की आप जानकारी यहाँ पे स्कूल है आपकी डालेंगे, आपने किस यूनिवर्सिटी से करा है, किस बोर्ड से करा है वो आप एंटर कर देंगे। आपका जो भी यहाँ पे बोर्ड का नेम है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद आपकी जो भी यहाँ पासिंग ईयर है उसकी आपको यहाँ एंट्री करनी होगी। उसके बाद जब आप इसकी एंट्री कर देंगे तो आपका जो भी यहाँ सब्जेक्ट है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। स्ट्रीम आपका यहाँ पे सीजीपी है या परसेंटेज है या मार्क्स सिस्टम है तो उसकी आपको यहाँ चूज करना होगा। और आपकी जो भी यहाँ पे आपकी परसेंटेज है या फिर आपकी ग्रेड है तो उसकी आपको यहाँ एंट्री करनी होगी। सभी डिटेल जब आप यहाँ पे भर देंगे, जैसे कि आपके जो भी आपके ऑब्टेन मार्क्स है और आपके टोटल मार्क्स है वो आप यहाँ एंटर कर देंगे, आपकी परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आपको ऐड पे क्लिक करना है और जैसे आपको यहाँ पे आपका ऐड करेंगे तो आपकी टेंथ की डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आपकी यहाँ पे इंटरमीडिएट है तो आपकी यहाँ पे जो स्कूल है उसका आपको यहाँ पे डिटेल आपको यहाँ पे डालनी होगी। आपके यूनिवर्सिटी है वो आप यहाँ पे डालेंगे, कहाँ से आपने पास करी थी। उसके बाद आपका जो भी बोर्ड का यूनिवर्सिटी का नेम है वो आप डालेंगे, आपकी पासिंग ईयर आप यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ सब्जेक्ट है, स्ट्रीम है तो आपकी सब्जेक्ट की आपको लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। तो आपके पास जो भी ट्वेल्थ में सब्जेक्ट रहे हैं तो उनको आपको यहाँ क्लिक कर देना है। तो आपकी जो सब्जेक्ट है जो आपने ट्वेल्थ में पढ़े हैं उनकी आप यहाँ एंट्री कर देंगे। आपका यहाँ पे मार्क्स सिस्टम है या आपका ग्रेड है, सीजीपी है, तो जो भी आपको यहाँ पे ट्वेल्थ में आपका सिस्टम रहा है वो आप डालेंगे। इसका मार्क्स रहा है तो आपकी यहाँ पे जो भी आपके ऑप्टेन मार्क्स हैं, आपके टोटल मार्क्स हैं, उनकी आप यहाँ एंट्री करेंगे, आपकी परसेंटेज आ जाएगी। ऐड पे आप क्लिक कर सकते हैं। और जैसे आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखी है तो इसी तरह आप अपनी जो ग्रेजुएशन की डिटेल है वो आप डालेंगे। तो आपकी स्कूल है, आपका यूनिवर्सिटी है, आपका यहाँ पे बोर्ड है, आपके जो भी मार्क्स हैं उन सभी की आप डिटेल यहाँ पे डालेंगे। और इसके बाद आपका यहाँ पे आता है कि आपकी फैमिली में मेंबर कोई टाइटल में आर्मी में आप रहे हैं, यस नो करेंगे। आपका यहाँ पे आप यहाँ पे अगर एन सी सी बी या सी ग्रुप में आप रहे हैं तो आपको यस नो करना है, सर्टिफिकेट है तो। इसके बाद आपका जो भी एग्जाम सेंटर है वो आपको यहाँ चूज कर लेना है। तो आपका एग्जाम प्रेफरेंस आपकी दो आपको देखे रखिए, आप ये चूज कर लेंगे। आपके खिलाफ कोई क्रिमिनल केस है आपको यस नो करना होगा। इस जो भी यहाँ पे आईडी प्रूफ है वो आपको यहाँ चूज कर लेना है। तो आपके आईडी प्रूफ जैसे कि आपका आधार कार्ड, उसका नंबर डालना है और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो है और सिग्नेचर है वो आपको यहाँ अपलोड करनी है, जिसकी साइज आपको यहाँ पे देके रखी है। तो आपके जो फोटो है, सिग्नेचर है वो आपको अपलोड कर देना है। जब आप इसे यहाँ पे अपलोड करते हैं तो आपके यहाँ पे अपलोड करने के बाद अगर आपको यहाँ पे आपके जो फ़ोटो की साइज़ है, सिग्नेचर की साइज़ है वो आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको ये एरर शो होता है कि आपकी जो फ़ोटो है, सिग्नेचर की साइज़ है वो आपकी सही नहीं है। तो आप इस कंडीशन में आप एम एस वर्ड पे आप जाएंगे और एम एस वर्ड पे जाने के बाद आपको जो भी यहाँ पे साइज़ दे के रखी है वो आपको यहाँ पे एम एस वर्ड पे आपको जाना है और रीसाइज पे आपको यहाँ क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे अपनी जो साइज़ है वो आप यहाँ पे डाल लेंगे और रीसाइज करके आपकी जो यहाँ पे फ़ोटो की साइज़ है वो आप यहाँ डाल देंगे। फ़ोटो की साइज़ जब आप यहाँ डाल देंगे और रीसाइज आपकी फ़ोटो जिस साइज़ में आपको बता रखी है वो आप कर देंगे और आप यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में आपकी जो फ़ोटो है वो आप यहाँ पे सेव कर लेंगे। इसी तरह जो आपका यहाँ पे सिग्नेचर है उसकी भी आपको साइज है वो आपको यहाँ पे साइज कर लेनी है और, और जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये सेव यहाँ पे कर लेने हैं। जेपीजी फॉर्मेट में जब आप सेव कर लेंगे उसके बाद यहाँ अपनी फ़ोटो है और अपने जो सिग्नेचर है वो आप यहाँ अपलोड कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन आपको मिलता है। आपकी सभी एक बार डिटेल देखने के बाद अगर कोई गलती लगती है बैक पे जाके आप इसे सही कर सकते हैं। सबको सही है तो आप ये डिक्लेयर के ऑप्शन पे डिक्लेयर आपको कर देना है और डिक्लेयर करने के बाद प्रोसीड आप कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद आपको यहाँ पे आगे आपका ऑप्शन जो आता है आपका पेमेंट का आता है। तो आपका ये जो पेमेंट है वो आपको यहाँ पे पे नाउ पे आप क्लिक करेंगे और जैसे ही आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो भी आपकी कार्ड की डिटेल है, आप यूपीआई, नेट बैंकिंग, वॉलेट, जिससे भी आप अपना जो पेमेंट है वो आप जमा करवाना चाहते हैं वो आप यहाँ चूज कर लेंगे। जब आप इसे यहाँ चूज कर लेंगे, चूज करके अपनी कार्ड की डिटेल है वो आप फिल कर देंगे और आपका पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। फ्रेंड्स, इस तरह जो आपका फॉर्म है कंप्लीट हो जाता है। अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके जरूर सर्च कीजिए। Thank you so much.